Bihar D.El.Ed 2024 Entrance Exam का आप लोग का exam pattern क्या होने वाला है, स्टेप बाय स्टेप समझिए, और किस सिलेबस पर आपका एग्जाम होगा और कैसे एक कमजोर छात्र भी इसको निकाल सकता है एक स्ट्रेटजी अपना करके। आइए इस पूरे वीडियो में आपको आसानी से समझाते हैं और सरकारी और प्राइवेट कॉलेज आपका मिलना बहुत आसान हो जाएगा। आइए हम लोग समझते हैं। करने से ही आपको प्राइवेट कॉलेज तो कंफर्म हो गया। आप सोच करके देखिए कि सिर्फ GK-GS और हिंदी किए तो हम 60 नंबर करीब ले आए और मैथ हम कुछ भी नहीं बनाएंगे, इंग्लिश कुछ भी नहीं बनाएंगे, रीजनिंग कुछ भी नहीं संतुष्ट हैं और जो ज्यादा ला रहे हैं वो भी संतुष्ट हैं। अब ये टेंशन में इसलिए हैं, इसलिए टेंशन में है कि हम पढ़े भी थे, नंबर भी आ गया और बीच में हम लटके हुए हैं, पता नहीं कौन सा मिलेगा, ठीक है। और प्राइवेट मिलता है तो खुश नहीं होते हैं कि पांच नंबर। नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे जितने भी छात्र बिहार में D.El.Ed करना चाहते हैं 2024 से 26 के सेशन में आप लोग का सिलेबस क्या रखा गया, और जितने भी छात्र इस बार तो कंपटीशन भी आप लोग का टफ होने वाला है, लड़की भी ज्यादा तौर पे भाग ले रही है और लड़का भी ज्यादा तौर पे D.El.Ed बीएड करने के लिए तैयार हो चुके हैं। तो अभी जो आपका मौका है वो D.El.Ed का है, जहां पे आप वन टू फाइव और सिक्स टू एट तक का शिक्षक बन सकते हैं अगर आपके पास क्वालिफिकेशन इंटर और ग्रेजुएशन का है तो, और कोई भी लोग यहाँ पे D.El.Ed कर सकते हैं, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। आइए उसका सिलेबस क्या होगा वो सबसे पहले समझना जरूरी है इस बार का, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जिनको कोई भी कॉलेज प्रेफर नहीं किया जाएगा। आपका पैसा भी यहाँ पे लग गया 760 रुपया, 960 रुपया, और हो सकता है कि आपको कॉलेज ना भी मिले, मतलब प्राइवेट या सरकारी। उसके लिए आपको इस सिलेबस को समझना पड़ेगा, थोड़ा सा तो प्रयास करना पड़ेगा, और किस बुक से करना पड़ेगा, कैसे करना पड़ेगा, इस पूरे वीडियो को जब आप देख लीजिएगा तो आपका सारा डाउट दूर हो जाएगा सिलेबस से संबंधित। और यही महत्वपूर्ण है, फॉर्म सब भर लेता है लेकिन एग्जाम जब देने जाता है तो वहां पे क्वेश्चन सबको समझ में नहीं आता है, क्योंकि उसको ये पता नहीं होता है कि किस सिलेबस से कितना क्वेश्चन और किससे ज्यादा टफ और किससे ज्यादा आसान और कौन सा हम पहले बना लेंगे तो ज्यादा स्कोर कर सकते हैं, आसानी से हमको कॉलेज मिल जाएगा। आइए सभी बिंदु पे आपको हम समझाने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Entrance Exam आपका होगा, और इस Entrance Exam को पास करके आप D.El.Ed का 2 साल का कोर्स कर पाएंगे, किसी भी कॉलेज में आपका एडमिशन होगा। तो सबसे पहले exam pattern को समझते हैं, फिर हम लोग एग्जाम सिलेबस पर आएंगे और ढंग से स्टेप बाय स्टेप हम लोग समझते चलेंगे, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। टोटल क्वेश्चन जो आपके Entrance Exam में आने वाला है वो कितना होगा, 120, यानी कि यही 120 क्वेश्चन डिसाइड करेगा कि आपको सरकारी कॉलेज मिलना है या प्राइवेट कॉलेज मिलना है, और कितना नंबर कितना लाना है वो भी यही डिसाइड करेगा, मतलब इसमें मैक्सिमम स्कोर कितना करने पर कौन सा कॉलेज मिलता है। तो टोटल क्वेश्चन आपका 120 पूछा जाएगा, और कितने मार्क्स के लिए, तो 120 नंबर का ही आपका एग्जाम होने वाला है, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। और बढ़िया बात क्या है इसमें कि निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। अब निगेटिव मार्किंग रहता ना तो आप लोग बहुत कंफ्यूज करते और आप लोग को यह समझ में नहीं आता कि कौन सा क्वेश्चन को बनाए किसको छोड़े, क्योंकि निगेटिव मार्किंग से क्या होता है कि अच्छा अच्छा क्वेश्चन जो आप बनाए भी हैं वो भी गलती हो जाता है, लेकिन यहां तो है नहीं। तो ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा, खास करके मेरे वीडियोज को देखने वाले, यानी कि Anand Study Online को जो भी सब्सक्राइब किए हैं, लाइक कर दिए हैं, फॉलो किए हैं, तो ये जरूर करिएगा कि जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, वो चाहे आए चाहे नहीं आए, लेकिन कौन सा पहले बनाना है वो भी हम बताने वाले हैं, लेकिन छोड़ना एक भी नहीं है, पहले जिसको बनाना है वो भी बताते हैं।
टाइम कितना लिया जाएगा, तो टाइम आपका दो घंटा तीस मिनट का दिया जाएगा। ये मैक्सिमम समय होगा आप लोग के लिए, बहुत अच्छा समय 150 मिनट का समय होगा जहां पे आपको 120 क्वेश्चन को हल करना होगा। और ये बहुत अच्छा होता है ताकि आप आराम से क्वेश्चन को पढ़े, समझे और बनाएं। यहाँ पे ज्यादा हार्ड आपको कौन सा सब्जेक्ट लगेगा, देखिए टाइम टेकिंग कौन सा होता है, हार्ड कहने का मतलब मतलब यह है कि कौन सा टाइम टेकिंग होगा ज्यादा, तो मैथ के क्वेश्चन टाइम टेकिंग लेंगे आपका, रीजनिंग का थोड़ा सा लेगा, उसके बाद GK-GS का लेगा, बाकी टाइम उतना ज्यादा आपका ले नहीं पाएगा। लेकिन इसी तीनों को मैनेज करने के लिए आपके पास पर्याप्त समय है, दो घंटा तीस मिनट का समय दिया गया। निगेटिव मार्किंग तो है नहीं, तो आपको फायदा उठाना ही है इसका। तो 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स के लिए अढ़ाई घंटा का समय और निगेटिव मार्किंग नहीं। और साथ में एक बदलाव इसमें है जो कि ऑनलाइन आपका एग्जाम लिया जाएगा, सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। जितने भी लोग आप लोग फॉर्म भरेंगे ना, तो सिलेबस जो आपका क्वेश्चन आएगा वो ऑनलाइन कंप्यूटर पे आने वाला है और उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होगा। कैसा क्वेश्चन होगा, तो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होगा, यानी कि सब क्वेश्चन बस चार ऑप्शन का होगा, किसी एक ऑप्शन उसमें सही होगा वही आपको टिक करना है, माउस से ही करना होगा टिक कंप्यूटर पे, और वो हो जाएगा। अगर आप क्वेश्चन जानते हैं तो कहीं भी आपका किसी भी तरीके से एग्जाम लिया जाएगा तो आप लोग पास कर जाएंगे। एग्जाम का जो लैंग्वेज होगा हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा क्वेश्चन, यानी कि जो भी क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे वो हिंदी में भी टाइप रहेगा, इंग्लिश में भी रहेगा, जिसमें सहूलियत आपको होता है समझने के लिए, उसमें बनाइए, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये समझ गए, ये exam pattern समझा रहे हैं आपको। सिलेक्शन प्रोसेस आपको पता है ही, बहुत बार बता चुके हैं कि फॉर्म फिलअप पहले होगा आप लोग का। फॉर्म जो आप लोग भर रहे हैं दो फरवरी से लेकर के पंद्रह फरवरी तक डेट रखा गया है, हो सकता है कि बढ़ भी सकता है आगे चल करके, देखिएगा जैसा होगा। फॉर्म फिलअप, उसका Entrance Exam आपका प्रवेश परीक्षा लिया जाएगा इस सिलेबस पर, समझाते हैं। उसके बाद काउंसलिंग होगा, यहाँ पे प्राइवेट और सरकारी कॉलेज आपको मिलेगा, जिस तरह से आपका नंबरिंग होगा और जो चॉइस होगा आप लोग का कॉलेज का उस प्रकार से। उसके बाद आप लोग दो साल का कोर्स करेंगे, वहां से आपको डिग्री मिल जाएगा, किसका, तो deled का डिग्री मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बात करना है कि सबसे पहले है कि आपका सिलेबस, सिलेबस किस चीज के लिए, तो Entrance Exam के लिए। अब क्या क्या सिलेबस है, तो पहला सिलेबस यहाँ पे हिंदी और उर्दू का मिल जाता है, ठीक है। हिंदी और उर्दू, ये आपका कोई एक, मतलब कि जो उर्दू लेना चाहते हैं, बनाना चाहते होंगे, वहां पे उर्दू सेलेक्ट करिएगा, उससे 25 क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा। टोटल क्वेश्चन का संख्या कितना, 120 है। जहां पे हिंदी से भी क्वेश्चन है, उसका उर्दू से जो भी आप एक चुनिएगा, तो मैक्सिमम लोग हिंदी को चुनेंगे, कुछ लोग उर्दू को भी चुनेंगे जो पढ़े हैं उसके बारे में। उसके बाद मैथ से भी क्वेश्चन आएगा, मैथ में आपका 25 क्वेश्चन आएगा। अब देखिए हिंदी में जो क्वेश्चन आएगा कैसा आएगा, सामान्य हिंदी से क्वेश्चन आपका आएगा। सामान्य हिंदी क्या होता है, आप ये सोच करके अभी से जाएंगे कि बहुत हार्ड सिलेबस होगा और हमसे नहीं निकल पाएगा, deled हम नहीं कर पाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं। कमजोर से कमजोर विद्यार्थी भी deled कर पाता है, क्योंकि ये प्रवेश परीक्षा है। इसका अर्थ यही है कि कॉलेज भी चाहता है कि थोड़ा सा अगर आप शिक्षित हैं तो जरूर आप deled करें, यहाँ पे आपको शिक्षित बना देंगे और इतना शिक्षित बना देंगे कि आप दूसरा को शिक्षित करने लगिएगा, यानी कि आपको टीचर बना देंगे, तब ना आप दूसरा को पढ़ाइएगा। इसलिए थोड़ा सा पढ़े लिखे आप होने चाहिए, उसी के लिए प्रवेश परीक्षा आपका लिया जाता है, ताकि आप यहाँ से सिलेक्ट होकर deled करें और deled के बाद फिर सीटेट होता है, फिर बीपीएससी का एग्जाम होता है, वो सब निकालना, वो तो बाद की बात है। अभी Entrance Exam पे फोकस करिए, इसको निकालिए। सामान्य हिंदी में क्या क्या आ गया आपका, विलोम शब्द पढ़े होंगे, पर्यायवाची शब्द पढ़े होंगे, अनेक शब्दों के एक शब्द, मुहावरा, लोकोक्ति, यही संधि विच्छेद, यही सब पूछा जाता है आपसे। संज्ञा सर्वनाम के बारे में कुछ रहेगा। और सबसे बढ़िया बात कि यहाँ पे आपको पैराग्राफ भी दिया जाएगा, है ना, ये वाला रहता है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करे, उससे भी क्वेश्चन आएगा, कुछ कहानी दे दिया जाएगा, वो पांच क्वेश्चन उससे पूछ देगा। तो हिंदी में मैक्सिमम आप बीस स्कोर जरूर कर पाएंगे, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगा, कम पढ़ लिख करके जाएंगे फिर भी कर पाएंगे। अब देखिए हिंदी को पढ़ना, अगर आप बेसिक से पढ़ना चाहते हैं हिंदी को, तो इसके लिए हम बुक पहले भी बताए थे और पूछ रहे थे आप लोग कि बुक बता दीजिए, बुक से पढ़ना आसान होता है और एक बुक हम सभी एग्जाम में हम अप्लाई कर सकते हैं। तो हिंदी के लिए आप आराम से यहाँ पे वस्तुनिष्ठ सामान्य हिंदी जो कि पूजा पब्लिकेशन का है, आप इसको पढ़िए आराम से। जो टॉपिक आपको बताया, संधि विच्छेद हो गया, आपका विलोम शब्द हो गया, पर्यायवाची शब्द हो गया, अलंकार हो गया, छंद हो गया, रस हो गया, आपका संज्ञा सर्वनाम हो गया, है ना, आपका समास हो गया, समास के छह प्रकार, वो सभी को पढ़िए। तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज, ये शब्द भेद हो गया, ये सबको पढ़िएगा इस बुक से तो आराम से आपको समझ में भी आएगा। क्वेश्चन भी दिया गया है और नॉर्मल स्टडी पर डे आधा घंटा भी करते हैं, क्योंकि आपका लक्ष्य क्या है कि मैक्सिमम स्कोर करना, और भी कहाँ पे करना, जहां पे इजी सब्जेक्ट है। अब हिंदी इजी ही है, आप दस दिन में पूरा किताब को खत्म कर सकते हैं, हिंदी है आपका भाषा है, आप जानते हैं इसको पढ़ना, सिर्फ आप देख लेंगे आराम से, अच्छा बुक आपके पास होगा पढ़ लेंगे। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे दिए हैं, बहुत सारे लोग तो मंगा भी चुके हैं, लेकिन बहुत सारे नए लोग देखते हैं वीडियो को तो उनको पता नहीं होता, इसलिए हमको बताना पड़ता है। और इस बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दिया गया है, इसको जरूर आप लोग परचेज करिए और पढ़िए। आगे हम बताते हैं। और देखिए यहाँ पे हिंदी का कंफ्यूजन दूर हो गया, और उर्दू वाले के लिए भी बुक है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है, लिंक हम दे देंगे उर्दू जो लेना चाहते हैं। अब यहाँ पे ये बुक जरूरी है क्योंकि आपको हिंदी में स्कोर करना है, इसीलिए। अब मैथ का बारी आता है। मैथ में क्या होगा कि 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा। 25 क्वेश्चन कहां से आएगा? अब मैथ सबका उतना मजबूत होता नहीं है, तो अर्थमेटिक, अर्थमेटिक से क्वेश्चन का मतलब हो गया कि एवरेज से क्वेश्चन आएंगे, नल टंकी से आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, एलसीएम एचसीएफ से क्वेश्चन आने वाला है, है ना, औसत वगैरह से क्वेश्चन आता ही है, उसके बाद आपका थोड़ा सा परसेंटेज वगैरह से क्वेश्चन दे देगा। तो ज्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं, सबसे पहले आपके मन में लेकर के चलना है कि यहाँ पर जो भी क्वेश्चन आएंगे वो टेंथ लेवल के लगभग क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ईजी क्वेश्चन होंगे, बहुत जल्दी सॉल्व होने वाले होंगे और समय भी पर्याप्त दे दिया गया, दो घंटा तीस मिनट बहुत समय है। इसलिए हम बार बार ये नहीं बोल रहे हैं कि आपको समय को मेंटेन करके चलना है, तो अदर एग्जाम में हम बोलते हैं, यहाँ पे नहीं बोलना है क्योंकि बहुत सारा समय आपके पास है। लेकिन अब ऐसा भी नहीं है कि आप नींद मार करके एग्जाम को निकाल लीजिएगा, है ना, कि आप एक घंटा का नींद भी ले लिए फिर भी, ऐसा नहीं है। आपको यूज करना पड़ेगा, समय का इस्तेमाल करना पड़ेगा अच्छे से क्वेश्चन पे, ताकि हाई स्कोर कर सकें। और हर एक विद्यार्थी चाहता है कि थोड़ा सा हाई स्कोर ही करें, पांच नंबर मेरा ज्यादा ही आए, क्या दिक्कत है, वही तो लाना है। अब मैथ का अगर बात करते हैं तो 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैक्सिमम क्वेश्चन अर्थमेटिक से होंगे टेंथ लेवल के, जो कि 25 क्वेश्चन में अगर आप 15 भी यहाँ सही करके चलते हैं, 14 13 भी सही करके चलते हैं, फिर भी आपका रिजल्ट हो जाएगा। देखिए कैसे, तो मैथ हो गया। उसके बाद आपका GK GS current affairs, current affairs का थोड़ा सा भाग रहेगा, ज्यादा नहीं रहेगा। GK-GS को मिलाकर के 40 क्वेश्चन, मतलब 20 क्वेश्चन जीके से, 20 क्वेश्चन जीएस से। अब GK-GS महत्वपूर्ण इसलिए है कि हम आपको बताना चाहते हैं कि 40 क्वेश्चन और ये 25 क्वेश्चन हिंदी का आप आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। और मात्र ये करने से आप देख लीजिए कि पैंसठ क्वेश्चन आप यहाँ पे सही कर पाएंगे। अगर इतना है तो 60 तो जरूर कर पाएंगे, पचपन तो जरूर कर पाएंगे, इतना कम भी। और ये दोनों करने से ही आपको प्राइवेट कॉलेज तो कंफर्म हो गया। आप सोच करके देखिए कि सिर्फ GK-GS और हिंदी किए तो हम साठ नंबर करीब ले आए और मैथ हम कुछ भी नहीं बनाएंगे, इंग्लिश कुछ भी नहीं बनाएंगे, रीजनिंग कुछ भी नहीं बनाएंगे, फिर भी हमको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। और ऐसा तो होगा नहीं कि आप कुछ भी नहीं बनाइएगा, क्योंकि आपको बोले हैं कि आपको टिक तो सभी पे लगाना है और टिक लगाने के बाद उससे निगेटिव तो कुछ होने वाला है नहीं, कुछ ना कुछ पॉजिटिव ही होगा, है ना। उसका आपको फायदा मिल जाएगा कि कुछ क्वेश्चन सही हो गया तो साठ के जगह पे अस्सी नंबर नब्बे नंबर आ गया तो सरकारी कॉलेज में मिल जाएगा। इसलिए दो, क्यों दो? क्योंकि यहाँ पे ये ज्यादा नंबर का है, चालीस नंबर पच्चीस नंबर है तो पच्चीस नंबर मैथ भी। अब जिसका मैथ, अब देखिए एक चीज और आपको बताते हैं, हिंदी और मैथ में जिसका जो मजबूत है वो कर लीजिए, एक सब्जेक्ट कोई कर लीजिए, और GK-GS सबको करना पड़ेगा। क्यों? आप किसी का मैथ, कुछ लोग होंगे, दस लोग पंद्रह लोग होंगे जिनका मैथ पर पूरा कमांड होगा, तो हिंदी को कम पढ़िए, मैथ को ज्यादा पढ़िए आप, ठीक है। पच्चीस नंबर यहाँ से ले आइए और GK-GS को चालीस नंबर, तो फिर वही बात हो गया। और जिसका हिंदी मजबूत करना चाहते हो हिंदी को पढ़ लीजिए, बुक भी बता ही दिए, और GK-GS को पढ़ लीजिए, पैंसठ नंबर ले आइए, साठ नंबर ले आए, तो एक बात कोई दिक्कत नहीं है। और उस तरह से अदर में और रीजनिंग में दस क्वेश्चन है तो आठ क्वेश्चन तो जरूर आप बना ही दीजिएगा, इजी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यही सब होता है स्कोर करने का नियम, जो कि आप अगर अपने मन से करते हैं, ये सोच करके करते हैं जैसा हम बता रहे हैं वैसे भी करते हैं, तो मैक्सिमम स्कोर आपका होगा। दस नंबर भी अगर इस बात से बढ़ जाता है, इस काम से बढ़ जाता है, तो हो सकता है कि अच्छा हो, है ना। और यही एग्जाम में नहीं, सब एग्जाम में ऐसा रूल काम करता है, हम बताते ही रहते हैं आपको। अगर GK-GS का बात करते हैं तो यहाँ से हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स विविध से भी क्वेश्चन आता है और करंट अफेयर्स का भी थोड़ा सा भाग होगा। और जीएस का बात करेंगे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायो हो गया, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब इसके लिए भी आपको हम बुक सजेस्ट किए थे, आप लोग बुक पढ़ना ज्यादा प्रेफर करिएगा और गाइड वगैरह जो सजेस्ट किए वो भी जरूरी है, साइड से पढ़ते हैं कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बुक अगर चाहते हैं, किताब चाहते हैं जो कि अन्य एग्जाम में भी काम आएगा, तो वो आपका पूजा पब्लिकेशन का सामान्य ज्ञान का ये बुक होगा, ठीक है। इसको आप पढ़िए, डीएलएड में भी काम करेगा आपका, सीटेट में भी काम करेगा, स्टेट में भी काम करेगा और बीपीएससी वाले एग्जाम में भी काम करेगा। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे रख दे रखे हैं। जितने भी नए लोग हैं जो नहीं मंगाए हैं वो जरूर मंगा ले, ताकि आपको आगे चल करके कोई भी असुविधा ना हो कि पहले मंगा लेते तो अच्छा रहता है। GK-GS का ये बुक है, पूरा कॉन्सेप्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के साथ साथ GK-GS मतलब कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स विविध सब आपको मिल जाएगा, अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ अपडेट भी मिल जाएगा, ठीक है। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे दिया है, आप जरूर इसको परचेज करिए और खुद से पढ़ने का प्रयास करिए, काफी बेहतर बुक है आपका, इसका कॉन्सेप्ट आसानी से समझ में आने वाला है, पढ़ने में मजा आएगा। ये दोनों बुक का हम लिंक क्या किए हैं कि डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे दिए हैं, ठीक है। ये डीएलएड के लिए ही नहीं, अन्य एग्जाम के लिए भी जरूरी है, ठीक है, वो रहेगा तो अच्छा रहेगा। और ये दोनों बुक अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं बहुत कम दिन में, तो चालीस और पच्चीस पर तो कमांड हो गया आपका। अब इंग्लिश का बारी आता है, कुछ लोग का इंग्लिश सही होगा, कुछ लोग का नहीं होगा, तो बीस में से अगर ऐसे भी तुक्का मारेंगे तो सात आठ क्वेश्चन तो सही होने वाला ही है। अगर आप जानते हैं तो बारह तेरह पंद्रह क्वेश्चन भी सही कर सकते हैं। तो सोचिए कि आपका स्कोर कहाँ पहुंच जाएगा, सरकारी कॉलेज क्यों नहीं मिलेगा। लेकिन बात आपको बताते हैं कि सरकारी कॉलेज सबको नहीं मिल पाता, क्योंकि लिमिट सीट होता है, तीस हजार से लेकर के पैंतीस हजार में पचास परसेंट साइंस वालों के लिए, मतलब एक तरह से लिमिट होता है, सबको नहीं मिल सकता, कितना भी आप नंबर ले आइएगा, लेकिन हाईएस्ट अगर लाने का प्रयास आप करते हैं तो हो सकता है कि आपको मिल जाए, है ना। तो ये भी सही है। और प्राइवेट कॉलेज मिलता है तो कोई दिक्कत थोड़ी है, प्राइवेट कॉलेज में पैसा ज्यादा लगता है लेकिन सुविधा उसमें ज्यादा मिलता है, प्राइवेट कॉलेज में क्लास वगैरह करने का दिक्कत नहीं होता, तो ये भी चीज आपको मिल जाता है। और बहुत सारे लोग प्राइवेट ही चाहते हैं, सरकारी चाहते भी नहीं है। तो अपना अपना सबका सोच है, वैसा आपका जैसा होगा। आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं कि आपको क्या चाहिए, कैसे क्या तैयारी आप कर रहे हैं। आप अपना जो भी डाउट है, जो भी कंफ्यूजन है, जो भी थाउट है आपका, वो नीचे कमेंट आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लाइक कर दिए होंगे अभी तक, देख लीजिए। सब्सक्राइब भी, सब्सक्राइब करने से कोई वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचता है मेरा, ठीक है, जो कि आप अपडेट रह पाते हैं और तैयारी भी कर पाते हैं। सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रीजनिंग होगी आपका दस क्वेश्चन का, दस में से आप आठ तो बनाना ही पड़ेगा आपको। रीजनिंग आप बोलते हैं कि इजी होता है तो दस में से आठ जरूर बनाइएगा, नहीं बनाइएगा तो गलती है, ठीक है। स्कोर करना आपका पहला उद्देश्य होना चाहिए। तो मैक्सिमम अगर हम बात करते हैं कितना स्कोर, तो लगभग लगभग आप अस्सी से नब्बे ले आते हैं तो आप सरकारी के लिए तो एलिजिबल हो ही जाते हैं, और प्राइवेट में जिंदगी में आपको दिक्कत नहीं होगा एडमिशन के लिए, ठीक है। और अगर आपका साठ से पैंसठ नंबर आता है, जो कि आगे हम बात करते हैं इस पर, हाई स्कोर कैसे होगा, तो हाई स्कोर करने का नियम आपको बताया कि दो सब्जेक्ट को पकड़िए, एक इसको और एक इसको, और जो इसको पकड़ना चाहते हैं इसको छोड़िए, इसको पकड़िए, ठीक है। मैथ और हिंदी में जो भी आपका मजबूत है, दो सब्जेक्ट को पकड़ करके आप आगे बढ़िए बुक के साथ, तो देखिए कैसे आपका हाई स्कोर होता है, कोई दिक्कत नहीं है, पास कर पाएंगे। और हाई स्कोर करने के लिए साथ में आपको क्या करना पड़ेगा कि अपने कॉन्सेप्ट पे और अपने क्वेश्चन पे थोड़ा सा याद करने का प्रयास, कमांड बनाने का प्रयास, नोट्स बनाने का प्रयास, कि जिस दिन एग्जाम हो उससे दस दिन पहले हम अपना नोट्स को पढ़ करके जा रहे हैं, एग्जाम में हाई स्कोर कर रहे हैं, इसलिए। और इस एग्जाम में हाई स्कोर बहुत सारे लोग करते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन आसान और Entrance Exam है, ये आपको पता है, इसलिए आपको करना पड़ेगा। प्राइवेट कॉलेज कैसे मिलेगा ये भी आपको बता दिए, प्राइवेट कॉलेज कैसे मिलेगा। अगर आप हाई स्कोर ले आते हैं अस्सी से नब्बे नंबर, तो लगभग समझिए कि आपको सरकारी कॉलेज मिल जाएगा, और प्राइवेट कॉलेज तो बहुत कम में ही मिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं। मतलब तीस परसेंट से पैंतीस परसेंट या चालीस परसेंट लेकर के चलिए कि एक सौ बीस का चालीस परसेंट नंबर अगर आप ले आते हैं तो किसी भी प्राइवेट कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाना है, ठीक है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए मैक्सिमम लोग क्या होते हैं कि साठ से पैंसठ के बीच में नंबर लाते हैं, साठ से पैंसठ के बीच में। अब बहुत सारे लोग कम भी लाएंगे, मतलब तीस चालीस नंबर भी लाएंगे, पचास नंबर भी लाएंगे, लेकिन मैक्सिमम लोग साठ से पैंसठ के बीच में लाते हैं, जिनका अब चॉइस के अनुसार होता है। आपका जो चॉइस दिया हुआ रहेगा ना कॉलेज का, सरकारी कॉलेज के बाद प्राइवेट कॉलेज, उस अनुसार से आपको कॉलेज मिल जाएगा, पहला दूसरा कॉलेज आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है प्राइवेट में। सत्तर से अस्सी नंबर लाने वाले लोग कंफ्यूज रहते हैं। अब ये लोग थोड़ा सतर्क हो गए कि हमको प्राइवेट कॉलेज तो मिल ही जाएगा, ठीक है, ये तैयार हो गए। अब सत्तर से अस्सी नंबर लाने वाले को कंफ्यूजन है कि प्राइवेट तो मिल ही जाएगा, सरकारी मिल जाता ना तो थोड़ा सा और अच्छा हो जाता। अस्सी नंबर मेरा आ गया, पचहत्तर नंबर आ गया, अठहत्तर नंबर आ गया, तो हो सकता है सरकारी मिल जाए, तो ये कंफ्यूज रहते हैं ज्यादा। तो बीच वाले हमेशा लटकते रहते हैं, आपको पता है, ये बीच वाले होंगे। और अस्सी से पंचानवे सौ के बीच में इसका नंबर होगा, वो कंफर्म होगा कि हमको सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। तो जो कम ला रहे हैं वो भी संतुष्ट हैं और जो ज्यादा ला रहे हैं वो भी संतुष्ट हैं। अब ये टेंशन में इसलिए हैं, इसलिए टेंशन में है कि हम पढ़े भी थे, नंबर भी आ गया और बीच में हम लटके हुए हैं, पता नहीं कौन सा मिलेगा, ठीक है। और प्राइवेट मिलता है तो खुश नहीं होते हैं कि पांच नंबर और ले आते हैं ना तो हमको सरकारी मिल जाता। तो थोड़ा सा और मेहनत आप करिए, आप किसके बीच में प्रैक्टिस सेट लगाइए, देखिए किसके बीच में आप हैं और कितना मेहनत करना आपका बाकी है। उम्मीद करते हैं आपको ये सब चीज समझ में आ चुका होगा। सिलेबस भी समझ में आ गया कि हिंदी या Urdu, math, GK GS, current affairs के साथ, इंग्लिश, रीजनिंग के साथ आपका एक सौ बीस क्वेश्चन आना है, जिसके लिए आपको अढ़ाई घंटा का समय मिलने वाला है और निगेटिव मार्किंग नहीं है। इसका फायदा आपको जरूर अपने एग्जाम में उठाना है ताकि आप Entrance Exam में कम से कम क्वालिफाई कर पाए और आप deled करने के योग्य हो पाए, ठीक है। उम्मीद करते हैं बहुत सारे लोगों ने फॉर्म भर दिया, तैयारी शुरू कर दी और आराम से इसका एग्जाम दो महीने, अढ़ाई तीन महीने में हो जाएगा और आप लोग जरूर वहां पे जा पाएंगे। जितने भी लोग इसके लिए पूर्णतः तैयार हैं नीचे कमेंट कर दें, और कोई भी डाउट अगर कंफ्यूजन है तो नीचे फिर भी कमेंट करिए कि ये डाउट मेरा दिमाग में बन रहा है, ठीक है, उसको दूर कर दिया जाएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद, thank you, जय हिंद।